एक तरफ 24 के चुनाव को लेकर नरेंद्र मोदी का रोड मैप बन चुका है और उस पर काम होना भी शुरू हो चुका है, तो वहीं इस वक्त दूसरी तरफ राहुल गांधी हैं जो Uttar Pradesh में अभी भी रोड पर हैं क्योंकि वो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी न्याय यात्रा के 35वें दिन प्रधानमंत्री मोदी के संसदीय क्षेत्र varanasi पहुंचे। काशी विश्वनाथ मंदिर में पूजा की, रोड शो किया और प्रधानमंत्री मोदी पर हमला बोला। राहुल गांधी के यूपी शो का 2024 के चुनाव में क्या असर पड़ेगा? राहुल की न्याय यात्रा यूपी में किस किस लोकसभा सीट को कवर करेगी? अखिलेश यादव कब और कैसे राहुल की यात्रा में शामिल होंगे? किस किस नेता ने राहुल की यात्रा से दूरी बनाई? पूरी पॉलिटिक्स मैं आपको समझाऊंगी, लेकिन सबसे पहले आज की तस्वीर आपको दिखाती हूं। Uttar Pradesh में न्याय यात्रा के दूसरे दिन राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी के संसदीय क्षेत्र varanasi में रोड शो किया। राहुल गांधी ने काशी विश्वनाथ धाम मंदिर भी पहुंचते हुए पूजा अर्चना की, जैसा कि वो न्याय यात्रा में लगातार कर रहे हैं। काशी पहुंचे तो राहुल गांधी ने मंदिर की बात की, मां गंगा का जिक्र किया। उन्होंने कहा, मैं अपने अहंकार को छोड़कर आया हूं, गंगा के सामने शीश नवा रहा हूं। लेकिन ज्ञानवापी पर उन्होंने पूरी तरह से चुप्पी साधी।
इस देश की मैं आपको शक्ति बताना चाहता हूं। जैसे अभी मैं यहां आया, मंदिर में मैंने मत्था टेका, गंगा जी का प्रणाम करने आया हूं मैं। उसके सामने, गंगा जी के सामने मैं यहां अहंकार से नहीं आया हूं, मैं सिर झुका के, सिर नीचे झुका के ऐसे मैं गंगा जी के सामने आया हूं। वैसे ही जब मैं भारत जोड़ो यात्रा पे चल रहा था, मैं सिर झुका के जो भी मेरे सामने आता था, मैंने अपनी टीम को कह दिया, आप इनसे पूछिए। भारत जोड़ो यात्रा से पहले इन्होंने मुझे पूछा, राहुल जी हमें करना क्या है? मैंने उनको कहा, देखो यात्रा में बहुत सारे लोग मुझे मिलने आएंगे, गरीब लोग आएंगे, अमीर लोग आएंगे, सब के सब लोग आएंगे, सब बोलेंगे। जो भी आएगा उसे ऐसा लगना चाहिए कि मैं अपने घर आया हूं, अपने भाई से मिलने आया हूं, और प्यार से उसको अंदर उसकी मुलाकात होनी चाहिए और प्यार से वो बाहर जाए।
कहने का मूल मकसद ये है कि मोहब्बत दो और मोहब्बत लो, लेकिन इसमें वोटों का गणित कैसे सेट होगा? खैर, काशी में राहुल के मंदिर दर्शन के बाद एक नई कंट्रोवर्सी भली शुरू हो गई है। कांग्रेस के यूपी अध्यक्ष अजय राय ने बड़ा आरोप लगाया है। अजय राय का आरोप है कि राहुल की टीम को मंदिर में कैमरा ले जाने से रोका गया।
और निश्चित अभी तक जो फोटोज़ के लिए मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आप देखे होंगे इसके पहले ये चाहे भाजपा का कोई नेता आता है उसमें सब कैमरा अलाउड करते हैं, सारे कैमराज अंदर जाते हैं, यहाँ के प्रशासन अंदर अलाउड करता है। इवन छोटे से छोटे भी नेता भाजपा के जाएंगे तो उनके सारी फोटोज़ आते हैं। राहुल जी के साथ कैमरा को अलाउड पहले कल दिया था, निरस्त कर दिया, मना कर दिया और अभी तक वहाँ से कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन ने, क्योंकि मंदिर पूरा अधिग्रहण है, उनके अधीन है, उन्होंने कोई फोटो अभी तक जारी नहीं किया है।
rahul gandhi और Uttar Pradesh कांग्रेस के दूसरे नेता मंदिर की बात तो कर रहे हैं, लेकिन ज्ञानवापी पर पूरी तरीके से चुप हैं। वैसे राहुल गांधी के यूपी रूट में अयोध्या का भी जिक्र नहीं है, यानी कि राहुल गांधी की न्याय यात्रा अयोध्या नहीं जाएगी। राहुल गांधी की यात्रा Uttar Pradesh में 13 जिलों से गुजरेगी। 785 किलोमीटर की यात्रा के दौरान राहुल 15 जनसभाएं करेंगे। राहुल गांधी की यात्रा कल चंदौली से Uttar Pradesh में दाखिल हुई थी। आज सुबह से राहुल गांधी varanasi में हैं। 18 फरवरी को यात्रा भदोही के गोपीगंज चौक से शुरू होगी और प्रयागराज में हबूसा मोड़ पर और सोराव में जनसभाएं होंगी। 19 फरवरी को यात्रा प्रयागराज से प्रतापगढ़ होते हुए अमेठी पहुंचेगी। 20 फरवरी को यात्रा अमेठी के फुर्सतगंज से शुरू होकर रायबरेली पहुंचेगी। अब सोचिए, रायबरेली और अमेठी दो पारंपरिक सीट, एक जहां से राहुल गांधी चुनाव हार चुके हैं और दूसरी रायबरेली जहां से अब सोनिया गांधी चुनाव नहीं लड़ेंगी। 21 फरवरी को यात्रा उन्नाव पहुंचेगी और उन्नाव से शुक्लागंज होते हुए कानपुर पहुंचेगी। बीजेपी को डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने बीजेपी के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने राहुल गांधी को छद्म वेशधारी बताया।
आप अच्छी तरह जानते हैं कि छद्म वेशधारी लोग हैं, कोट पर जनेऊ पहन के चुनाव में घूमते हैं, चेहरे पर क्या है, मन में क्या है, दिल में क्या है, कभी भी स्पष्ट नहीं दिखेगा। भारतीय जनता पार्टी की नीति और रीत एकदम स्पष्ट है।
बीजेपी सवाल उठा रही है तो राहुल गांधी Uttar Pradesh में वेंटिलेटर पर लेटी हुई कांग्रेस को ऑक्सीजन देने की कोशिश में जुटे हुए हैं। 24 के चुनाव में राहुल का फोकस अमेठी, रायबरेली के अलावा varanasi, भदोही, प्रयागराज, कानपुर, जालौन और झांसी पर होगा। राहुल गांधी अपनी यात्रा के दौरान यहां माहौल बनाने की कोशिश करेंगे। राहुल गांधी लखनऊ में भी इंडी अलायंस को मजबूत करने की कोशिश करेंगे। राहुल गांधी जब Uttar Pradesh में आते हैं तो बहुत ही समझदारी के साथ जात पात की बात ना करते हुए सीधा सीधा बेरोजगारी, महंगाई, अडानी और अंबानी जैसी बात करते हैं, मोदी को घेरने की कोशिश करते हैं। आज एक बार फिर उन्होंने भीड़ में से ही एक युवा को बुलाया, उसका नाम भी राहुल था, और उससे बेरोजगारी को लेकर चर्चा की।
देश में दो सबसे बड़े मुद्दे हैं। कौन से मुद्दे हैं?
बेरोजगारी और दूसरा बेरोजगारी। और अब जहां भी देखो आपको दो हिंदुस्तान दिखेंगे, एक अरबपति वाला और एक गरीबों का हिंदुस्तान। सही? तो यह अन्याय है ना कि अरबपति भी उतना टैक्स दे रहा है जितना हिंदुस्तान का सबसे गरीब दे रहा है। तो इसीलिए भारत जोड़ो यात्रा में हमने अन्याय शब्द जोड़ दिया। मणिपुर से महाराष्ट्र तक यह यात्रा जारी है। आज हम Uttar Pradesh में हैं।
हमारे साथ हमारे सहयोगी रुचि कुमार जुड़ी हुई है। रुचि, पूर्वांचल के वो तमाम क्षेत्र जहां से राहुल गांधी की ये यात्रा होकर गुजरेगी और गुजर रही है, ये वो इलाके कहे जाते रहे हैं जो कि कांग्रेस को हमेशा से सिराखों पर बैठाते आए हैं। लेकिन आज इसी पूर्वांचल में क्या कांग्रेस की लड़ाई एक तरीके से हम कहें कि वेंटिलेटर पर नहीं है?
जी देखिए मीनाक्षी, इसके पहले गांधी की जो ये यात्रा है फिलहाल वो अभी शाम को 5 बजे वायनाड जा रहे हैं और जयराम रमेश ने ये बताया है कि वो वापस आएंगे 18 फरवरी को प्रयागराज से, फिर उनकी यात्रा शुरू होगी। अब जहां तक कांग्रेस की बात है तो Uttar Pradesh में जिस तरह की कांग्रेस की हालत है उसको सच में किस तरह से जिंदा किया जाए, उसमें जान फूकी जाए, ये बहुत मुश्किल काम है। जो यात्रा निकल रही है उसमें कांग्रेस समर्थक, कांग्रेस कार्यकर्ता तो आपको दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जब वोट पड़ता है तो कांग्रेस को वोट नहीं मिलता। अब आप लगातार देखेंगे कि किस तरह से 2022 का चुनाव हो, 2019 का हो, 2017 का हो, 2014 का हो।
ठीक है रुचि, मैं दोबारा आपके पास आती हूँ। और हर चुनाव के साथ, चाहे विधानसभा या लोकसभा हो, कांग्रेस पार्टी डिटोरिएट कर रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन राहुल गांधी के लिए Uttar Pradesh की लड़ाई इस बार 2019 के चुनाव से भी ज्यादा मुश्किल है। और ये मैं क्यों कह रही हूँ, उसके पीछे भी तथ्य है और ये तथ्य इन आंकड़ों में है। बीजेपी 80 में से 80 सीट जीतने का टारगेट सेट कर चुकी है। बीजेपी एक तरफ राम लहर की रथ पर सवार है, तो वहीं राहुल गांधी की अपनी बहन प्रियंका गांधी यूपी का प्रभार पहले ही त्याग चुकी हैं। ये जिम्मेदारी अब कांग्रेस नेता अविनाश पांडे के पास है। प्रियंका गांधी Uttar Pradesh में राहुल गांधी की न्याय यात्रा में भी शामिल नहीं हो रही हैं। उन्होंने स्वास्थ्य कारणों का हवाला दे दिया, यात्रा से किनारा कर लिया।
इतना ही नहीं, सोनिया गांधी जो अब तक कांग्रेस की परंपरागत सीट रायबरेली से चुनाव लड़ती आई हैं, वो भी इस यात्रा में शामिल नहीं हो रही हैं, वो भी स्वास्थ्य कारणों का हवाला दे रही हैं। और तो और जयंत चौधरी भी अब एनडीए में शामिल हो चुके हैं। rahul gandhi को कम साथी और कम संसाधनों के साथ मोदी से मुकाबला करना है। वहीं आज एक दिलचस्प तस्वीर तब सामने आई जब समाजवादी पार्टी से खफा pallavi patel varanasi में rahul gandhi की यात्रा में शामिल हुई। वहीं समाजवादी पार्टी के महासचिव पद से इस्तीफा देने वाले स्वामी प्रसाद मौर्य भी कल प्रयागराज में rahul gandhi की न्याय यात्रा से जुड़ेंगे। यानी ये दोनों नेता जो अखिलेश से नाराज बताए जा रहे हैं, वो rahul gandhi के साथ फिलहाल खड़े हैं। कांग्रेस को उम्मीद है कि स्वामी प्रसाद मौर्य के आने से उन्हें दलित वोट का साथ मिलेगा, लेकिन उससे ज्यादा घाटा स्वामी प्रसाद मौर्य के एंटी सनातन इमेज से हो सकता है। वहीं कांग्रेस pallavi patel से कुर्मी वोट बैंक को लेकर उम्मीद लगाए हुए है, लेकिन ये वोट बैंक ऐसा है जो संगठित नहीं है। इसका मतलब साफ है, ये दोनों अगर कांग्रेस में आ भी जाते हैं तो इससे पार्टी के वोट बैंक को कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। रुचि, मैं दोबारा आपके पास आ रही हूं। ये जो अब एक नया इक्वेशन बनाने की कोशिश हो रही है, क्विक रिएक्शन आपका, ये इक्वेशन कितना मुफीद होगा कांग्रेस के लिए?
देखिए, ऐसा इक्वेशन बनाने की भले कोशिश हो रही हो मीनाक्षी, लेकिन जिस तरह से ग्राउंड में जो हालात हैं Uttar Pradesh में, और अब जैसा आपने भी बताया, एक तो राम मंदिर बन गया है, बाद अगर राम मंदिर ना भी बना होता मीनाक्षी, तब भी Uttar Pradesh में जमीनी स्तर पे कांग्रेस बहुत ज्यादा कमजोर है। तो उसको जब तक कार्यकर्ता को बूथ लेवल पर मजबूत नहीं किया जाएगा, पार्टी को यूपी जैसे स्टेट में रिवाइव करना मुश्किल होगा। लेकिन कांग्रेसियों का कहना है कि देखिए, हमारा काम है कोशिश करना, हम लगातार कोशिश कर रहे हैं और हमें कामयाबी जरूर मिलेगी आगे आके। अब ये कामयाबी कब मिलेगी इसका जवाब देना काफी मुश्किल है। और आप को भी शोर भी सुनाई दे रहा होगा, जो उनके समर्थक हैं, जो कार्यकर्ता हैं, वो पूरे जोश में हैं कि rahul gandhi उनके इलाके में हैं, सड़क पे निकल रहे हैं, यात्रा निकाल रहे हैं।
देखिए रुचि, कोई भी समर्थक अगर नारेबाजी करता है तो ये नेता की ऊर्जा को बढ़ाता है, लेकिन Uttar Pradesh में कितनी ऊर्जा कांग्रेस को मिल पाएगी ये कहना मुश्किल इसलिए भी है क्योंकि अखिलेश यादव अभी तक उनके साथ अपने अलायंस में कितनी सीटें साझा कर रहे हैं वो क्लियर नहीं हुआ है, ना ही वो इस यात्रा से जुड़े हुए हैं। समाजवादी पार्टी ने अभी तक कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट सीट शेयरिंग को लेकर नहीं दिया है। और तो और जयंत चौधरी भी गठबंधन से अलग हो चुके हैं, जिसकी वजह से Uttar Pradesh में rahul gandhi की न्याय यात्रा का रूट मैप भी बदलना पड़ा है। पहले rahul gandhi की यात्रा जाटलैंड से गुजरने वाली थी, लेकिन अब ये रूट जाटलैंड, देखिए इस रूट से जाटलैंड पूरी तरीके से गायब हो चुका है। यानी कि पश्चिमी Uttar Pradesh में कांग्रेस ने पहले ही अपने हथियार डाल दिए हैं। पश्चिमी Uttar Pradesh में जाट आबादी 17% से ज्यादा है। जाट वोटों का असर 18 लोकसभा सीटों पर है। 2019 के लोकसभा चुनाव की बात करें तो बीजेपी को 51 91% वोट मिले थे। अब जयंत चौधरी के बीजेपी में शामिल होने से जाटलैंड में पार्टी और मजबूत हो जाएगी। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि राहुल गांधी ने अपना ये रूट डाइवर्ट क्यों कर लिया। ये तो हुई सिर्फ जाटलैंड के बाद। पूरे Uttar Pradesh में मोदी के सामने इंडिया अलायंस कहां टिकता है, ये आप उन आंकड़ों से भी समझिए जो 2014 के हैं और 19 के हैं। 2014 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस 67 सीटों पर लड़ी थी और जीती थी सिर्फ 2, जबकि उसके हिस्से में केवल 7.47% वोट शेयर था। कांग्रेस जिसके भरोसे Uttar Pradesh में मोदी का मुकाबला करने के लिए निकले हैं, उस समाजवादी पार्टी का हाल भी कुछ ऐसा ही था। 2014 के चुनाव में समाजवादी पार्टी 78 सीटों पर चुनाव लड़ी थी और जीती थी महज 5। वोट शेयर था 22.18%। 2019 के चुनाव में तो राहुल गांधी अमेठी सीट ही हार गए थे। 67 सीटों पर लड़ने वाली कांग्रेस केवल एक सीट रायबरेली ही जीती थी। कांग्रेस का वोट प्रतिशत घटकर 6.31% पर आ गया। वहीं अखिलेश यादव की पार्टी 2019 के चुनाव में 37 सीटों पर लड़ी थी और जीती थी महज 5। उसमें से भी 2 सीट रामपुर और आजमगढ़ उपचुनाव में बीजेपी से हार चुकी है। हालांकि समाजवादी पार्टी को 19 के चुनाव में 17% से ज्यादा वोट शेयर मिला था। Uttar Pradesh में कांग्रेस कितनी कमजोर है, ये बात खुद पार्टी के दिग्गज नेता जयराम रमेश कहते हैं। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने कहा कि अभी Uttar Pradesh में कांग्रेस को रिवाइव करने में लंबा समय लगेगा, किसी के पास कोई जादू की छड़ी नहीं है।
कांग्रेस बीजेपी तो क्या हो गया, अभी तो कांग्रेस युक्त बीजेपी हो गई है ना। सारे कांग्रेस नेता वहां जा रहे हैं जिनके खिलाफ ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स का खतरा है। ये बीजेपी का एक वॉशिंग मशीन उनको दिखता है, इस वॉशिंग मशीन में चले जाते हैं, सारे दाग छोड़ जाते हैं।
लेकिन यूपी में कांग्रेस को रिवाइव करना कितना मुश्किल आपको लगता है?
ये तो लंबा लंबा समय लगेगा। एक किसी के हाथ में कोई जादू की छड़ी नहीं है। कि समाजवादी पार्टी ने भी कहा है कि वो इंडिया गठबंधन को मजबूत करना चाहते हैं, बीजेपी को हराना चाहते हैं, वो भी हमारा मकसद है। इंडिया गठबंधन मजबूत है, दो पार्टियां निकल गई हैं, नीतीश कुमार पलटी कुमार की पार्टी निकल गई है और आरएलडी निकल गई है, तो 26 पार्टियां आज भी इंडिया गठबंधन में हैं।